हेलो फ्रेंट्स कैसे हैं आप सब वेलकम बेक तो माई यूट्यूब चैनल होप आपको वीडियो बसंदा रही होंगी और आपके बिजनेस को बूस्ट करने में बेनिफिट दे रही होंगी फ्रेंट्स आज इस प्रड़क्ट के बारे में हम बात करने जा रहे हैं वो है नूट्रलाइट नैच्छल सी फ्रेंट्स जैसे कि COVID-19 से बचने के लिए सब बता रहे हैं कि अपनी इम्मुनिटी को इंक्रीज करो इम्मुनिटी अच्छी होगी तो COVID-19 या करोना का अफेक्ट नहीं होगा इन केस करोना हो भी जाता है तो बहुत जल्दी रिकवरी हो जाएगी फ्रेंट्स इस टाइम पे इम्मुनिटी इंक्रीज करने के लिए हमें आरे पास एक बहुत ही अच्छी आप्शन है नूट्रलाइट विटामिन सी फ्रेंट्स किसी भी वाइरस इंफेक्शन बैक्टिरिया से लडने के लिए विटामिन सी हमारी बॉड़ी को काफी हल्प करता है आईए बात करते हैं कि विटामिन सी हमें कैसे हल्प करती है हमारी बॉड़ी में white blood cells जिसको हम WBC बोलते हैं वो हमारी बॉड़ी के लिए antibodies बनाते हैं ये antibodies हमारी बॉड़ी को protect करती है external virus bacteria attack से vitamin C हमारी बॉड़ी में WBC बनाने में help करता है आईए फ्रेंड इस पिक की help से मैं explain करता हूँ कि हम बिमार क्यों होते हैं जैसे आप देख रहे हैं कि body को मैंने ये border consider किया है और antibodies जो हमारी country की army 1 करके consider की गई है ये हमारा defense system है body का और दूसरी तरफ जो आप देख रहे हैं वो है bacteria virus army 2 जो attacker है जो army 1 है ये हमारी body का defense system मान सकते हैं आप antibodies और ये जो army 2 है ये बाहर का bacteria virus जो भी हमें बिमार करने के लिए virus bacteria होती है उसको consider किया गया है और center में आपको दिखाया गया है कि ये border जैसे कि दो armies आपस में लड़ाई करके किसी border पे लड़ती है तो उसी case को explain करते हैं अब क्या होता है इन दोनों में war होती है जो army strong होंगी वो survive करेगी अगर हमारी antibodies strong होंगी तो वो external virus को खतम कर देगी और हम बिमार नहीं होंगे और second condition में क्या होता है कि अगर antibodies weak होंगी यहां आप कह सकते हैं कि आपकी immunity weak होगी तो external virus antibodies को मार के अंदर गुज़ जाएगा body में enter कर जाएगा और हमारी body को बिमार कर देगा तो friends आप समझ रहे हैं कि vitamin C हमारी body में कितनी जरूरी है क्योंकि अगर vitamin C की कमी हुई तो हमारी body में antibodies अच्छे से बनेगी नी हमारा defense system कमजोर हो जाएगा और कोई भी बाहर का external virus या bacteria हमारे body पे attack करके अंदर आ जाएगा और वो हमारी body को बिमार कर देगा friends vitamin C को हमारी body नहीं बनाती और हमें इसको अपनी diet में add करना पड़ता है ये एक water soluble vitamin है तो ये हमारी body में store भी नहीं होता हमको इसको continuously में लेना पड़ता है because ये हमारी body से excrete हो जाता है through urine, through sweat ये friends बात करते हैं कुछ और benefits की vitamin C की सबसे पहले ये हमारी body में एक antioxidant का काम करता है as an antioxidant ये हमारे body में से free radicals के effect को खतम कर देता है free radicals ही हमारी body में main reason होते हैं हमारी aging है जिससे हमें बड़ी जल्दी हम बूड़े लिखना शुरू हो जाते है तो दूसरा बात करते हैं ये हमारी preserve करता है repair करता है connective tissues, bones, muscles and veins अगर हमें कहीं पे गाव या कहीं burn हो जाता है तो ये उसको healing करने में भी बहुत जल्दी help करता है ये हमारे दांतों और bones को solid बनाने में help करता है मजबूत बनाने में help करता है ये हमारे blood से cholesterol level को कम करता है ये हमारे blood cells को बनाने में help करता है आप सब जानते हैं कि हमारी body cells से बनी होती है तो ये उन cells की life को increase करता है और friends ये जो हमारी body में situation आती है stress की ये उस stress को भी relief करने में काफी health देता है आई ये बात करते हैं recommended daily allowance of vitamin C यानि हमें दिन में vitamin C कितना लेना चाहिए कितना intake करना चाहिए तो minimum 60 to 90 mg vitamin C हमारी body की requirement है proper functioning के लिए friends आपके साथ मैं एक information share कर दूँ कि अगर कोई smoking करता है तो एक cigarette पीने से उसकी body का 25 mg vitamin C destroy हो जाता है तो friends आप देख सकते हैं कि smoking करने वालों के लिए vitamin C कितना important है because एक cigarette पीने से अगर उनकी body का 25 mg vitamin C destroy हो रहा है तो उनको कितना vitamin C intake करना पड़ेगा to cope with the situation ये बात करते हैं कौन से foods हैं जिनमें vitamin C available होता है तो जितने भी citrus fruits हैं इन सब में आपको vitamin C available है green pepper, broccoli, papaya, strawberries इन सब को खाने से आपको vitamin C available होता है but कितनी requirement है आपकी body को ये आपको देखना पड़ेगा कि आप कितने ये food ले रहे हैं अगर इन केस आप ये food जादा नहीं ले पा रहे हैं, regular use नहीं कर पा रहे हैं तो आप प्लीज अपने diet में vitamin C as a food supplement add करिए friends, newtelite natural C को आप अपनी diet में add करिए इसकी एक tablet में 40 mg vitamin C है इसमें acrola cherry यूज किया गया है जो one of the richest form of vitamin C है इन acrola cherry की forming newtelite के forms में ही होती है जो पूरी तरह से organic farming के लिए जाने जाते हैं तो इसको यूज करने का benefit यह होगा कि आपको pure organic form में vitamin C मिलेगी जो आपकी body को fit रखने के लिए help करेगी friends, इसकी dosage की बात कर लेते हैं तो इसकी dosage है one tablet per day ताकि 40 mg आप इससे intake कर लें और बाकी की budget quantity आप अपनी diet से ले लें बट जो regular smokers हैं उनको इसकी dosage जादा लेनी चाहिए because एक cigarette आपकी body से 25 mg विटामिन C destroy कर देता है तो जिस हिसाब से आप smoking करते हैं उस हिसाब से आपको vitamin C compensate करना पड़ेगा अपनी body में तो इसलिए आपको इसकी dosage बढ़ा के intake बढ़ानी पड़ेगी ताकि आपकी body में vitamin C maintain रहे तो आईए friends बात करते हैं अब इसकी price की इसकी जो packing आती है वो आती है 120 tablets की और उसका MRP है रुपीज 899 और आज की date में कुछ discount निकालने के बाद इसकी billing होती है रुपीज 867 तो friends इस वीडियो में आपने देख लिया कि कितना जरूरी है vitamin C हम सब के लिए सब को अपनी diet में इस product को add जरूर करना चाहिए ताकि हम इस situation में अपने आपको fit रख सकें अपनी body को fit रख सकें और हर तरह की भीमारी से दूर रहें friends hope इस वीडियो से आपको काफी information मिली होगी इस product के बारे में जिसके बाद आप खुद भी इस product को use करेंगे और इस product को promote करेंगे अपने customers और टीम में जब सब इसे use करेंगे तो सब की community अच्छी रहेगी और कोई भी बिमार नहीं होगा इस वीडियो में friends इतना ही hope आपको इस वीडियो पसंद आई होगी तो friends अगर आपको वीडियो पसंद आई होगी तो please वीडियो को like करेंगा वीडियो पे comment करेंगा वीडियो को share करेंगा अपनी team के साथ और हाँ channel को subscribe करेंगा Thank you, take care